हेलो दोस्तों, मेरा नाम राहुल है। DaanPunya चैनल में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे कि जाने अनजाने में कभी कभार हम अपनी गलतियों को भी नहीं पहचान पाते और दूसरों की बुराइयां और गलतियां निकालते निकालते हम अपने आप को भी नकारात्मक कर लेते हैं। आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से कि हमें दोष रहित जीवन जीने के लिए क्या करना चाहिए।
अपने में ये भाव होना चाहिए कि अगर कहीं दोना पत्तल गद्दा दिखाई दे रहा है, हम उसे उठाकर ऐसी जगह रख दें जिससे किसी वैष्णव को कष्ट ना हो। पर जिसने फेंका है हम उसके प्रति दोष दृष्टि ना करें, क्योंकि उसने तो दोना फेंका है और हमने तो भाव गंदा कर लिया। समझ रहे ना? तो भाव अंदर की वस्तु हुई और दोना तो बाहर की वस्तु बाहर ही रह गई, मैंने तो उसके प्रति दोष दर्शन कर लिया, तो ये सबसे गंदी बात हो जाएगी। और यही धीरे धीरे फिर आप निंदा करने लगेंगे, तो फिर वो हमारा भाव बिगड़ जाएगा। जैसे हमारे घर में कोई आवे, दोना पत्तल इधर उधर फेंक दे जूठन, तो हम क्या करेंगे? उसको बिना कहे अपने घर को स्वच्छ रखेंगे ना। ये वृंदावन धाम मेरी राधा रानी का है, हम सब राधा रानी के हैं, है ना? तो वृंदावन हमारा घर हुआ ना, ये ड्यूटी मेरी होती है। उनको मैं दोष नहीं दूंगा कि वो आए हुए अतिथि हैं। उनकी बुद्धि जब शुद्ध हो जाएगी तो खुद ऐसा नहीं करेंगे। हम सब मिलकर स्वयं स्वच्छता करें, सोहनी लगावें, और बहुत प्रियता हो तो प्रार्थना कर दें ऐसे, प्लीज आप जो है इसे कूड़ादान में ही डालिए। आप परिक्रमा में थूकते किसी वैष्णव के पैर में लग जाएगा, आपको अपराध लगेगा, ऐसे वार्ता। अगर नहीं तो वो जहां थूके हम उठा के फेंक दें तो मेरी श्री जी हम पे प्रसन्न हो जाएंगी, क्योंकि मेरा घर है, ये मेरी श्री जी का घर है, तो मेरा घर हुआ ना, मैं उनका ही तो हूं ना। तो मेरे घर में आके कोई अपवित्रता करता है तो वो मेरा अतिथि है, मैं उसको डांटूंगा नहीं, उस अपवित्रता को हटाऊंगा। समझ रहे? अगर उसके प्रति हम डांट लगा दिया तो फिर घर के जो बड़े बुजुर्ग हैं, भैया तुम्हें इतना भी ज्ञान नहीं, वो अपने घर में अतिथि बन के आया और तुमने डांट लगा दी, तब फिर वो हमको डांटेंगे, नहीं डांटेंगे। ऐसे जितने लोग आ रहे हैं, श्री जी ने इनको बुलाया है। श्री राधिका कृपा बिनु सबके मन न गम, बिना लाडली जी की कृपा कोई वृंदावन आ नहीं सकता। अच्छा, जो आया तो मेरी महारानी जी के घर आया ना, तो मेरा अतिथि हुआ ना, तो मेरा कार्य है उसको सुख पहुंचाना। तो हम अपनी बुद्धि से ये निर्णय करके कि इनमें जो कमियां हैं श्री जी की कृपा से, नाम कृपा से दूर हों और ये अंदर और बाहर दोनों से पवित्र हों और सुखी हों। ठीक रहेगा ना? हाँ, आज से कभी किसी पर दोष दर्शन करने की बात मत सोचना। हम वृंदावन वासी, हम वृंदावन उपासी, हम सेवा करेंगे और हमारी सेवा का फल होगा कि उसकी समझ आ जाएगी, पक्का आ जाएगी। अगर हम अपने धर्म का पालन करेंगे तो हमें देखकर दूसरे अपने धर्म का पालन करना सीख ही जाएंगे। जब हम धर्म का पालन नहीं करेंगे, चाहे जितना भाषण दें धर्म का, कोई फर्क आप पे नहीं पड़ेगा। और जब हम स्वयं आचरण युक्त होंगे तो भाषण दें या ना दें, हमारे आचरण आपको शिक्षा प्रदान कर देंगे। ठीक है ना?
दोस्तों, मैं आशा करता हूं कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो का सारांश आपको समझ में आया होगा। इस तरह की ज्ञानवर्धक और प्रेरणादायक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल दान पुण्य को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें। बहुत जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। जब तक आप सभी लोगों को मेरी तरफ से जय हिंद, जय भारत।